नमस्कार स्वागत है आपका नाग का टेस्ट हुआ है और सफल पर इक्षन हुआ है तस्वीर है तो यह जो तस्वीर है यह अपने आप में आपको निश्यत तोर पर बता रही है भारती यह सेना की ताकत अपके स्थरा से बढ़ती जा रही है क्योंकि अब इस इंडिजीनियस मिजाईल को जो है वो डेवल पूर्वक टेस्टिंग हुई है इसके साथ-साथ यह थर्ड जनरेशन एंटी टैंक गाइड़ेड मिजाईल है जो बड़े से बड़ा टैंक आधूनिक टैंक और इसके साथ-साथ बहुत ही दुर्गम इलाकों पर भी इसकी तैनाती आप कर सकते और इसे आप ग्राउंड से पास की वो बचकर निकल जाए दरसल इस नाग मिजाईल की चचा बहुत पहले से हो रही थी आपको पता है कि जुलाई में जो धुवास्त्र मिजाईल थी जो कि अगें टैंक पर निशारा लगाने के लिए बहुत काम आती है वो डियाडियों ने डेवलप की थी और उसके इस थर्ड जनरेशन मिजाईल का था कि इसका सफल टेस्ट जो है वो कब होगा आपको याद है कि बीटे एक महिने में डियाडियों ने लगबग इतनी मिजाईलों का टेस्ट कर दिया है कि या तो लेसी में चीन हो या लेसी में पाकिस्तान हालत सब की खराब है हालत कैसे ख जो एल्जी एटी जींग्स ती और इसके साथ फिर प्रिथ८ी टू हो या ब्रहमोस हो या इसके बाद रुद्रम हो या निर्भय हो या फिर उसके अलाबा ब्रहमोस जो नेवी ने जो आपने देखा था इन्स चेन्डे इसे जो शूट हुई थी जिसे अरब सागर में करती है या DRDO की तरफ से कोई टेस्टिंग होती है तो वो बाला सोर में होती है या फिर बंगाल की खाड़ी की तरफ होती है ये इन सब टेस्टिंग में इसा पहला था जो कि आपने अरब सागर की तरफ देखा इसके बाद सैंट मिसाइल का टेस्ट हुआ और फिर अब नाग म कि अब हमें खुद को वेपन्स के सिस्टम में भी इंडीजीनियसली डेवलप करना है तो उस मामले में कम से कम जहां तक मिजाइल की बात हो भारत उस रास्ते पर आगे बढ़ रहा है और निश्चित तोर पर जैसाम ने बताया कि यह जो मिजाइल है नाग यह तकरीबन 230 मीट से बहुत जादा कम नहीं है और इसी तरह से जब कोई मिजाइल होती है वो आवाज की रफतार से बड़ी उसकी रफतार होती है तो फिर आप उसे मार्क वन मार्क टू और मार्क थरी की कैटेगरी में डालते है इसके साथ-साथ जो एक चीज सामने निकल कर आई है वो यह की 507 किलोमेटर की दूरी भी बहुत बहुत ही इंपोर्टन सकती है इस सीज को लेकर कि आपके पास अब नाग मिसाल जो है वो डेवलप होगी तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही लेकिन जाते-जाते फिर यह तस्वीर देखिए जिसकी सफल टेस्टिंग आज हो चुकी है औ हो या फिर इंडियन आमी बहुत बहुत शुक्रिया